कुछ नया और डिफरेंट बनाना है, टेस्टी बनाना है, झटपट बनाना है और अमेजिंग बनाना है। तो चलिए आ जाइए मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। आज मैं आप सभी के साथ कुरकुरे पोहे के पकौड़े की रेसिपी शेयर करूंगी। Guys welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, इसमें आधा कप मैंने पोहा लिया है। पोहा जो घर पर आप खाते हैं बस वही वाला पोहा है, ये पतला वाला नहीं, नॉर्मल पोहा है। और इसमें पानी, नॉर्मल पानी डालते हुए एक से दो बार अच्छे से धो लेंगे, जिससे कि जो हमारे पोहे में कोई भी डस्ट होगा तो वो निकल जाए। हाथों से मिलाकर इसे अच्छे से धो लेना है। अब इसका जो पानी है उसे निकाल देंगे और इसके बाद फिर से हम इसमें नॉर्मल पानी ऐड करेंगे, आधे से भी कम कप डाल देंगे और इसे ढक कर रख देंगे साइड में। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं अपनी रेसिपी की। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक आलू और ये कच्चा आलू है, इसे पहले छील लेंगे। पोहे की क्वांटिटी जितनी मैंने ली है उसी हिसाब से ही आलू भी ले रही हूँ। तो आप भी क्वांटिटी पोहे की कम ज़्यादा कर रहे हैं तो आलू की भी कम ज़्यादा ही करिएगा। और आलू को हमें इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेना है, क्योंकि हमें इसे मिक्सर जार में पीसना है। तो बस चलिए इसे इस तरह से मैं काट करके रेडी कर लेती हूँ। ये जो हमारे पकौड़े हैं सभी को काफ़ी पसंद आने वाले हैं, बहुत ही क्रिस्पी होने वाले हैं। आलूओं को भी पानी से दो बार अच्छे से धो लेना है। पाँच मिनट हो गई हैं, पोहा भी अच्छे से हमारा फूल कर रेडी हो गया है। अब मैं ले रही हूँ एक मिक्सर जार और इसमें डाल देंगे पोहा जो हमने भिगो के रखा था, बस वही ऐड कर देंगे। पोहे की क्वांटिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसके बाद हम हम डाल देंगे इसमें धुले और कटे हुए आलू के पीसेस जो हमने काट के रखे थे, बस वही इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें एक इंची का अदरक का टुकड़ा डाल दूंगी, क्योंकि वो बारीक इसी के साथ पिस जाएगा। आप चाहें तो उसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। इस तरह से पीस कर डालेंगे तो बच्चे भी अच्छे से अदरक को खा लेंगे। अब आधा कप इसमें पानी डाल दूंगी और इसे बारीक पीस लेंगे। अब आप देख लीजिए जो हमारा बैटर है पोहे का, कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए। अब यहाँ पर एक बाउल ले रही हूँ और इसे मैं डाल करके दिखा रही हूँ। जैसे आप डोसे का बैटर, इडली का बैटर बनाते हैं, उसी कंसिस्टेंसी का ये होना चाहिए। नमक एक चम्मच छोटा मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आधा चम्मच जीरा, ये साबुत जीरा है और कच्चा है, आधा चम्मच डाल रही हूँ। एक चम्मच कुटी हुई दरदरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ। बारीक कटा हुआ हरा धनिया जाएगा, ढेर सारा डालिएगा, इससे कि हमारे नाश्ते में कलर भी अच्छा आएगा और देखने में सुंदर लगेगा। दो हरी मिर्ची ली थी बारीक कटी हुई, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहें तो मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। बच्चों के लिए नाश्ता बना रहे हैं तो हरी मिर्ची स्किप कर दीजिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच छोटी वाली मैदा। आप यहाँ पर अरारोट भी ले सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। बस बाइंडिंग के लिए ले रहे हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच ही ऐड किया है। बिल्कुल परफेक्ट इस तरह से ये बन करके रेडी होगा हमारा बैटर। अब आपको दो से तीन मिनट चम्मच से इसे अच्छे से फेंट लेना है। जैसे ही आप इसको फेंटना शुरू करेंगे दो से तीन मिनट में ये फ्लफी बन करके रेडी होगा, क्योंकि हम इसमें इनो या फिर बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी का ये बैटर होना चाहिए। अब ये देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको, इसे हाथों में लेकर छोटे-छोटे पकौड़े हमें तेल में छोड़ देने हैं। साइड में गैस पर कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने रख दिया था, तेल को अच्छे से गरम होने दीजिए। उसके बाद आप छोटे-छोटे पकौड़े इसमें डाल दीजिए। आप चाहें तो जो हमने बैटर बनाया है पोहे का, उसमें आप एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक काट करके भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी यह नाश्ता काफ़ी टेस्टी लगता है। मेरे घर पे ये इसी तरह से खाया जाता है तो मैं इसी तरह से ये बनाकर तैयार कर रही हूँ। गैस का फ्लेम जब आप इसमें पकौड़े डाल रहे हैं तो गैस का फ्लेम एकदम लो पर कर दीजिए, क्योंकि आप छोटे-छोटे जब पकौड़े डालेंगे तो जो पहले पकौड़े हैं वो जल जाएंगे। तो आप गैस का फ्लेम एकदम लो पर कर दीजिए और इसे दो से तीन मिनट अच्छे से पकने दीजिए। अगर आप इसे पलटने की जल्दी करेंगे तो ये आपके कलछी में ही चिपक जाएंगे। अब गैस का फ्लेम आपको मीडियम पर कर देना है और इसे पलट दीजिए। ये एक दूसरे में बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि शुरू-शुरू में अगर आप इसको पलटने की जल्दी करेंगे तो ये चिपक भी सकते हैं और आपकी जो कलछी है उसमें ये चिपक कर फट भी सकते हैं। जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से आपको कर लेना है। तो चलिए इसी तरह से उलट पुलट कर क्रिस्पी होने तक इसे सेक लेना है। ये देखिए कितना सुंदर सा कलर हमारे पोहे के पकौड़ों में आ गया है। चलिए इसी तरह से मैं इसे सेक लेती हूँ और मैं इसे निकाल रही हूँ टिश्यू पेपर में। तब तक आप मुझे बताइए आज की मेरी ये रेसिपी आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं। आजकल आप वीडियो नहीं देख रहे हैं, ना ही कमेंट्स कर रहे हैं, तो वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर लें। तो इसी तरह से ही मैं ये पकौड़ों का दूसरा बैच भी सेक करके रेडी कर लूँगी और लगा देती हूँ प्लेट। आप इसे चटनी से, टोमेटो केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितना देखने में सुंदर लग रहा है और देखते ही क्रिस्पी है। मैं इसे सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाकर घर पर एंजॉय करें। चलिए मैं इसे तोड़कर दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है।
ये देख लीजिए, इसे खाने से आपका मन भर जाएगा लेकिन पेट नहीं भरेगा। तो एक बार तो ये घर पर बनाकर एंजॉय करना बनता है। I hope आप सभी को आज की मेरी ये पोहे पकौड़े की रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।